साथियों, ये पहली बार देख रहा हूं कि पांच वर्ष बाद भी जनता में विपक्ष के प्रति, कांग्रेस के प्रति, NCP के प्रति, शरद पवार की पार्टी के प्रति उनका जो गुस्सा है वो गुस्सा जरा भी कम नहीं हो रहा है। इस गुस्से ने कांग्रेस में अफरा तफरी मचा दी है। हालात ये है कि कांग्रेस के नामदार ने माइक्रोस्कोप लेकर भारत में एक ऐसी सीट खोजी है जहां पर वो मुकाबला करने की ताकत रख सके। सीट भी ऐसी जहां पर देश की मेजोरिटी माइनॉरिटी में है, मुकाबला भी ऐसा जहां जाते ही विरोधी दल को कह दिया कि मैं आपके विरोध में कुछ नहीं कहूंगा। मैं अभी Nanded में हूं, लेकिन अमेठी के लोगों से कहूंगा कि इसे याद रखें, अपना ये अपमान भी याद रखें। साथियों, ये जो नई सीट नामदार ने खोजी है, वहां पर काँग्रेस की क्या स्थिति है ये उन तस्वीरों से पता चलता है। सोशल मीडिया में खूब चल रहा है। जब नामदार वहां की सड़कों पर निकले थे, आपने वो तस्वीरें देखी है क्या? सोशल मीडिया में देखा है ना? कांग्रेस का झंडा किस कोने में है ढूंढना पड़ता था। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का जुलूस और कांग्रेस का झंडा खोजना पड़ता था। ये हाल है कांग्रेस का। साथियों, आतंकवादी नहीं, देश में भ्रष्टाचार को बढ़ाने वाली और उसे पालने पोसने वाली भी कांग्रेस ही रही है। विशेष तौर पर सेना से जुड़े, देश की सुरक्षा से जुड़े काम में मिलने वाली दलाली को इनको खासी पसंद है। जितना बड़ा सौदा उतनी ज्यादा मलाई।
जीप घोटाले से लेकर बोफोर्स से लेकर हेलीकॉप्टर की दलाली तक इन्होंने बहुत खूब झंडे गाड़े हैं। भाई और बहनों, इटली के जिस मिशेल मामा को नामदारों ने भगा दिया था, उसको और उसके दूसरे साथियों को ये चौकीदार दुबई से उठाकर लाया है। अब कोर्ट में जो आरोप पत्र दायर किया गया है, उसमें उसने साफ साफ बताया है कि हेलीकॉप्टर की दलाली किसने खाई। सोचिए, एक परिवार, एक बेटा, एक दरबारी, तमाम राजदार और एक मामा।